Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs discussion. तो गाइस आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट CurrentAffairs बनेंगे उन सभी CurrentAffairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो चलो शुभारंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है, उस लिंक के थ्रू आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल तक पहुंच जाओगे। अगर इस तरीके से आपको वो टेलीग्राम चैनल नहीं मिलता है तो एक बहुत सिंपल तरीका है, डायरेक्टली टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको ये वाला चैनल मिलेगा। यहाँ से आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ में अगर आप लोग मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे जा सकते हो और अगेन वहां पर जाकर आपको फिर से सर्च बॉक्स में Deepak Yadav Education टाइप करना है, आपको ये वाला प्रोफाइल मिलेगा। यहाँ से कनेक्ट कर कर अपनी क्वेरीज को आप लोग मेरे साथ में डिस्कस कर पाओगे। तो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। आज का सेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है। काफ़ी कुछ नई चीज़ें हम लोग यहाँ पर जानने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछी भी जा सकती हैं। तो सबसे पहले आर्टिकल में हम डिस्कस करेंगे पर्पल रिवॉल्यूशन के बारे में। आपने ग्रीन रिवॉल्यूशन सुना होगा, है ना। ग्रीन रिवॉल्यूशन जैसे कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, जिसको हम लोग हरित क्रांति बोलते हैं, वैसे ही आपको ये पर्पल रिवॉल्यूशन देखने को मिलता है, बैंगनी क्रांति। अब ये पर्पल रिवॉल्यूशन किस चीज़ से रिलेटेड है, ये सारी बातें हम लोग आज कवर करने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ हम ये देखेंगे इस आर्टिकल को हम अपने सिलेबस में कहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जैसे ही आप लोग जीएस पेपर थ्री को निकालोगे तो वहाँ पर आपको कुछ टॉपिक्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि agriculture marketing, agriculture pricing, agriculture resources, ये सारे टॉपिक आपके जीएस पेपर थ्री में है। तो आप इस पर्पल रिवॉल्यूशन को यहाँ पे इन टॉपिक से लिंक कर पाओगे। उसके बाद में प्रीलिम्स के लिए कुछ फैक्ट्स आपको यहाँ पर इस आर्टिकल में मिल ही जाएंगे, वो भी मैं आपको बताता हुआ चलूंगा। सबसे पहली चीज, आखिरकार ये पर्पल रिवॉल्यूशन न्यूज में क्यों आया है, मतलब हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं, कोई तो कारण होगा, न्यूज में तो होगा। हाँ, तो union state minister for science and technology ने एक बात रखी है। वो बात क्या है, उन्होंने ये बोला कि जो पर्पल रिवॉल्यूशन है ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से भारत के अंदर स्टार्टअप्स को अट्रैक्ट कर सकता है। बहुत सारे इंपॉर्टेंट स्टार्टअप्स हम लोग पर्पल रिवॉल्यूशन से संबंधित बना सकते हैं, यानी कि ये पर्पल रिवॉल्यूशन भारत की इकोनॉमी के अंदर एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दे सकता है। वो इकोनॉमी के अंदर कंट्रीब्यूशन कैसे आएगा, इसको हम लोग यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले एक बात ये जानो कि ministry of science and technology ने इस पर्पल रिवॉल्यूशन की शुरुआत जो है ना साल 2016 में ही कर दी थी। इसको हम लोग पर्पल रिवॉल्यूशन के नाम से भी जानते हैं या फिर लेवेंडर रिवॉल्यूशन के नाम से भी जानते हैं। ये जो आपको बैंगनी कलर का पौधा नजर आ रहा है ना, ये बेसिकली लेवेंडर का पौधा है। अब ये बैंगनी कलर का है तो इसको लेवेंडर का पौधा बोला जाता है। इसका बहुत सारी जगह पर यूज किया जाता है अलग अलग तरीके से, बहुत महंगे महंगे प्रोडक्ट बनते हैं इससे।
जिससे हम लोग काफ़ी कुछ अर्न कर सकते हैं। अब बात समझ में आ रही होगी। तो लेवेंडर रिवॉल्यूशन और पर्पल रिवॉल्यूशन दोनों ही एक ही चीज़ है, दोनों को यहाँ पर अलग मत समझना। इसकी शुरुआत ministry of science and tech ने साल 2016 में ही कर दी थी। शुरुआत कैसे की गई थी? शुरुआत बेसिकली अरोमा मिशन के तहत की गई थी। पहले एक मिशन को स्टार्ट किया गया था, अरोमा मिशन। अरोमा मिशन ये किसका था? सीएसआईआर का, council of scientific and industrial research. अब अरोमा मिशन के अंदर ही ये सारा काम किया गया, पूरा का पूरा एक रिवॉल्यूशन, एक पर्पल क्रांति लेकर आई गई। अब जो पर्पल रिवॉल्यूशन था ना, उसका मकसद क्या था? उसका मकसद ये था कि ये जो क्रॉप है, जो बैंगनी कलर की फसल दिख रही है ना, इसको हम लोग अरोमेटिक क्रॉप्स के नाम से भी जानते हैं। अरोमेटिक क्रॉप का मतलब है खुशबूदार। ये आपको खुशबूदार प्लांट देखने को मिलता है, बहुत खुशबू निकलती है इससे। तो बेसिकली फोकस यहाँ पर पर्पल रिवॉल्यूशन के अंदर ये था कि इस पर्टिकुलर प्लांट को और ज़्यादा ग्रो किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो किया जाए, क्योंकि ज़्यादा ग्रो होगा तो इससे हम लोग नए नए प्रोडक्ट बना पाएंगे, जैसे कि सेंट बना सकेंगे, साबुन बना सकेंगे, और ये बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार होंगे। इससे बहुत सारा पैसा अर्न भी किया जा सकेगा, उस एरिया की इकोनॉमी भी डेवलप होती हुई नजर आएगी जहां पर लेवेंडर को ग्रो किया जाएगा। तो लेवेंडर को ग्रो करने के ऊपर आप कह सकते हो एक मेजर फोकस रखा गया इस पर्पल रिवॉल्यूशन में। और पहली बार ऐसा किया गया इस रिवॉल्यूशन के तहत कि जो प्रोड्यूसर थे, यानी जो इस लेवेंडर को उगा रहे थे, उनको फ्री में बीज प्रोवाइड करवाई लेवेंडर की, को लो भैया आप यहाँ पर इसकी बीज रखो और लगातार लेवेंडर को ग्रो करो, ये रखा गया। और अब आप कहोगे कि चलो जिन्होंने नहीं उगाया था उनको लेवेंडर की बीज मिल गई, अब जिन्होंने प्लांट उगा लिया था उनका क्या, उनको तो कोई फायदा नहीं हुआ। ऐसा नहीं है, जिन्होंने ऑलरेडी उगा लिया था ये प्लांट, जो प्रोड्यूस कर चुके थे, उनको पाँच से छः रुपये पर प्लांट के हिसाब से रुपया दिया गया कि आपको भी यहाँ पर हम लोग बढ़ावा देते हैं, आप भी यहाँ पर पर्पल रिवोल्यूशन को और ज़्यादा आगे बढ़ाओ, टिके रहो इस इंडस्ट्री के अंदर, क्योंकि आने वाला टाइम जो है ना वो बहुत रेलिवेंट होने वाला है इस पर्पल रिवोल्यूशन के लिए। इस वजह से यहाँ पे ये सारा काम किया गया इस पर्टिकुलर मिशन के तहत। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आज के समय पर जो ये पर्पल रिवोल्यूशन है, इसकी शुरुआत आखिरकार होती कहाँ से है? देखो, जो लेवेंडर का कल्टीवेशन है, इस बैंगनी पौधे का कल्टीवेशन है, इसका शुरुआत होता है जम्मू एंड कश्मीर के रामबान डिस्ट्रिक्ट से। और ये जो लेवेंडर की फार्मिंग हो रही है, बैंगनी पौधे की जो फार्मिंग हो रही है ना, ये आज के टाइम पर जम्मू एंड कश्मीर के सभी डिस्ट्रिक्ट में हो रही है। बीस डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर ये फार्मिंग चलती है, जैसे कठुआ, उधमपुर, उसके बाद यहाँ पर डोडा, किश्तवाड़, रजौरी, श्रीनगर, बांदीपोरा, बुदगाम, then Ganderbal, फिर उसके बाद में अनंतनाग, कुलगम, देन उसके बाद बारामूला। ये जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स आपको नजर आ रहे हैं ना जम्मू एंड कश्मीर के, यहाँ पर लेवेंडर का बहुत ज़्यादा कल्टीवेशन होता है और यहाँ पर एक बहुत तगड़ा प्रोग्रेस भी देखने को मिला है लेवेंडर के मामले में। अब क्वेश्चन यह है कि सर हमें ये सारी बातें बहुत अच्छे से समझ में आ गई, ये बताओ लेवेंडर का इस्तेमाल कहाँ पे किया जा सकता है? लेवेंडर से बहुत सारे अलग अलग प्रोडक्ट्स बनाए जा सकते हैं। प्रोडक्ट्स जैसे कि लेवेंडर ऑयल बनाया जा सकता है। लेवेंडर ऑयल बहुत खुशबूदार होता है, इसके अलग अलग प्रकार के यूज़ होते हैं और पता है कितना महंगा होता है? लगभग दस हज़ार रुपये पर लीटर ये तेल मिलता है। आप इमेजिन करो, दस हज़ार रुपये पर लीटर जो ओरिजिनल तेल होगा।
ये इतना महंगा है और इसकी डिमांड बहुत रहती है, बहुत बिकता भी है। फिर उसके बाद में लेवेंडर वाटर को हम लोग पहले सेपरेट कर देते हैं ऑयल से, वो पूरा बनाने का प्रोसेस है, वो आपको यहाँ पर समझने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे ये 15 ml की बॉटल है, वही अपने आप में बहुत ज़्यादा महंगी है। ये बेसिकली यहाँ पर आपको लेवेंडर का ऑयल नज़र आता है। इसको हम लोग थेरापोटिक यूज़ के लिए, मेडिकल यूज़ के लिए, या आप कह सकते हो जिन लोगों के अंदर स्ट्रेस है उस स्ट्रेस को रिलीव करने के लिए भी, उसको कम करने के लिए भी इस लेवेंडर का इस्तेमाल होता है। और ना केवल लेवेंडर ऑयल, इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें जैसे कि साबुन बन रहा है, कैंडल्स बन रही हैं, जो आपने अगरबत्ती देखे होंगे, अगरबत्तियां भी यहाँ पर बनाई जाती हैं इस लेवेंडर से, जिससे बहुत ज़्यादा खुशबू होती है। तो अगेन लेवेंडर का उपयोग लगातार इंक्रीज हो रहा है, बड़ी बड़ी ब्रांड जो हैं वो लेवेंडर के सारे के सारे प्रोडक्ट्स लॉन्च कर रही हैं। तो इस प्रकार से लेवेंडर को ग्रोथ मिल रही है लगातार, तो इंपॉर्टेंस भी बढ़ रहा है। आने वाले टाइम पर यहाँ पर जो फार्मिंग कर रहे हैं लेवेंडर की, उनकी अर्निंग डबल होने वाली है। इस चीज़ के ऊपर भी यहाँ पे हमारी सरकार दावा बोलती है। साथ ही साथ में इन्होंने कहना यह है कि जो लोग हैं ना, जो हमारे फार्मर्स हैं, वो बेसिकली लेवेंडर को उगा रहे हैं, उससे उनको बहुत सारा लाइवलीहुड मिलेगा, उनको यहाँ पर बहुत अच्छी इनकम जनरेट होगी, ठीक है ना। इससे स्टार्टअप्स जो हैं वो कंट्री के अंदर इंक्रीज होंगे, एंटरप्रेन्योरशिप इंक्रीज होगी, यानी कि इस खुशबूदार सेक्टर के अंदर अगर हम लोग बात करें, जो यहाँ पर हमारे फ्रेग्रेंस वाले प्रोडक्ट्स हैं, इस मामले में जो इंडिया है यहाँ पर स्टार्टअप्स बढ़ते हुए नजर आएंगे। 500 से ज़्यादा जो यंग पीपल हैं उनको पर्पल रिवोल्यूशन से बेनिफिट ऑलरेडी मिल चुका है, उनकी इनकम डबल हो चुकी है। और एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट जिस प्रकार से चल रहा है ना, वो बहुत ज़बरदस्त है। और 2050 तक दावा यह है कि 9.7 बिलियन जो लोग हैं ना, वो कहीं ना कहीं यहाँ पर फ़ायदा उठा रहे होंगे इस एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट का। फिर अरोमा मिशन की बात करते हैं। अरोमा मिशन इसी के अंदर में है। अरोमा मिशन का ही फोकस यहाँ पर यह है कि हम लोग अरोमा सेक्टर में एक बदलाव कर सकें, यानी कि अरोमा मतलब जो होता है फ्रेग्रेंस, जो हमारी खुशबू होती है उसकी बात की जा रही है। और अरोमा मिशन के अंदर भी इनका मेजर फोकस यही है कि हम लोग क्या कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा अरोमेटिक क्रॉप्स को उगाया जाए। अरोमेटिक क्रॉप्स जैसे एग्जाम्पल हो गया लेवेंडर, इस प्रकार की और भी अलग अलग क्रॉप्स होती हैं जो काफ़ी खुशबूदार होती हैं। तो इसको ग्रो करने के डेवलपमेंट के ऊपर काम करता है ताकि हम नए नए एसेंशियल ऑयल्स को बना सकें, क्योंकि इनकी डिमांड लगातार इंक्रीज हो रही है। तो अरोमा मिशन कहीं ना कहीं फोकस कर रहा है कंट्री के अंदर एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ाने के लिए, फार्मर्स की और ज़्यादा इनकम को जनरेट करने के लिए। और इसके लिए आप देखोगे अरोमा मिशन जो फेस वन है ना, ये जब फेस वन में आया था, इसको जब लॉन्च किया गया था, तो फेस वन में इसने 6000 हेक्टेयर की ज़मीन पर आप कह सकते हो कि इस प्रकार के खुशबूदार क्रॉप्स को कल्टीवेट करवाया था लगभग 46 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर में। फिर उसके बाद में चौवालीस हज़ार फोर्टी फोर थाउजेंड एम्प्लॉयज़ को ट्रेन भी किया गया था फेस वन के अंदर में। और अब यहाँ पर फेज़ टू स्टार्ट हो चुका है। तो फेज़ टू के अंदर बोला यह जा रहा है कि लगभग पैंतालीस हज़ार लोगों को सपोर्ट प्रोवाइड करवाया जाएगा। बहुत सारी फार्मिंग फैमिलीज को यहाँ पर सपोर्ट मिलने वाला है, क्योंकि अगेन हम लोग अब और बड़े लेवल पर काम करने वाले हैं इस लेवेंडर वाले सेक्टर में।
क्लियर हुआ पर्पल रिवोल्यूशन क्या होता है, ये सारी बातें क्लियर हो गई। I hope आपको सब कुछ समझ में आ चुका है। काफ़ी सारे लोग मंथली कंपाइलेशन की डिमांड कर रहे हैं। देखो बीच में जो मंथली कंपाइलेशन मैं इन्हीं करंट अफेयर के सेशन का बनाया करता था क्योंकि ये बहुत रेलिवेंट होता है, बट बीच में मैं इसको नहीं बना पाया, करंट अफेयर का वीडियो नहीं आ पा रहा था, इस वजह से मंथली कंपाइलेशन नहीं आई। लेकिन सितंबर के मंथ में या फिर आप कह सकते हो कि बीच बीच में जो भी वीडियोज़ आ रही थी करंट अफेयर की, उन सब का कंपाइलेशन हमारे साथ में यहाँ पर एक फैमिली मेम्बर है, मतलब हमारे चैनल पर ही वो जुड़ी हुई हैं, जो हमारी चैनल इतनी बड़ी सी फैमिली है 2,88,000 लोगों की, तो इसमें एक नाम है करिश्मा बानो का। तो उन्होंने यहाँ पर एक पीडीएफ तैयार कर रखा है और बेसिकली उन्होंने यहाँ पर पूरा पीडीएफ, पूरा मंथली पीडीएफ मर्ज कर दिया है और मतलब उनकी साइड से भेजा गया, मैंने उसको चेक किया तो काफ़ी अच्छा लगा। वो पीडीएफ मैं आपके साथ में शेयर कर दूंगा, ठीक है ना। उनका कहना भी था कि यहाँ पर इसको आप ग्रुप में शेयर कर दो, हेल्प हो जाएगी, और एक बहुत बड़ी हेल्प वाकई में प्रोवाइड करवाई गई है। यार आप सभी लोग बहुत ग्रेट हो इस प्रकार से, मतलब मैं ये काम मेरे को टाइम नहीं मिल पाया, मैं उसको नहीं कर पाया, तो आपकी साइड से यहाँ पर वो पीडीएफ आ गया। तो आप सभी लोग भी यहाँ पर करिश्मा बानो को thank you बोलो क्योंकि उन्होंने पीडीएफ तैयार कर दिया। बाकी मैं उसको एक बार एक बार और से चेकआउट करूँगा क्योंकि वैसे सब कुछ क्लियर है, देख लिया है मैंने। एक बार फिर से चेकआउट करने के बाद में जहाँ पर भी एडिटिंग होगी वो मैं करने के बाद में उस पर्टिकुलर पीडीएफ को आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा। वो पिछले मंथ का पूरा का पूरा करंट अफेयर का कंपाइलेशन है और बहुत अच्छी तरीके से कंपाइल किया गया है, सभी कुछ कंपाइल किया गया है, ठीक है ना। तो फिर से बोल रहा हूँ, तो मेरी तरफ से भी बहुत बहुत धन्यवाद करिश्मा बानो को। आगे आते हैं, आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है नमदफा नेशनल पार्क के बारे में। नमदफा नेशनल पार्क बहुत रेलिवेंट है और आपने पता होना चाहिए कि नेशनल पार्क को लेकर या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को लेकर या फिर बायोस्फीयर रिजर्व को लेकर हर साल एक ना एक क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। तो इस आर्टिकल को आप जीएस पेपर नंबर थ्री से लिंक कर सकोगे। सिलेबस के अंदर प्रीलिम्स में तो इंपॉर्टेंट है ही, जीएस पेपर नंबर थ्री में टॉपिक है कंजर्वेशन का, वहाँ के लिए भी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला सवाल, सर आखिरकार खबर क्या है, न्यूज़ क्या है? क्योंकि न्यूज़ में होगा तभी तो डिस्कस कर रहे हैं ना, करंट अफेयर चर्चा कर रहे हैं हम लोग। तो न्यूज़ क्या समझते हैं, जो चांगलांग डिस्ट्रिक्ट है ना, चांगलांग डिस्ट्रिक्ट जो आपको देखने को मिलेगा अरुणाचल प्रदेश का, यहाँ का जो एडमिनिस्ट्रेशन है, इन्होंने यहाँ पर यह बोला कि नमदफा नेशनल पार्क के अंदर बहुत सारा कार्डमम उगाया गया है। तो ये जो डिक्लेयर, जो कल्टीवेशन किया, डिक्लेयर किया गया है, जो कल्टीवेशन हो रहा है लार्ज कार्डमम का, इसको बेसिकली इलीगल बताया गया है कि ये अवैध तरीके से उगाया गया है। तो इस वजह से यहाँ पर ये नमदफा नेशनल पार्क न्यूज़ में है। क्यों? क्योंकि नमदफा नेशनल पार्क के अंदर बहुत सारा इलीगल कार्डमम का कल्टीवेशन हुआ हुआ है। समझ में आई बात? अब आपसे एक सिंपल सा सवाल है, अभी मत कहना यार कार्डमम क्या है, आप लोग यहाँ पे पता होगा, इतने समझदार हो ही कि कार्डमम एग्जैक्टली क्या होता है। नहीं पता है क्या? पता होगा, है ना। क्या होता है कार्डमम, जिसको हम लोग इलायची बोलते हैं, है ना। तो इलीगल तरीके से यहाँ पर कार्डमम का कल्टीवेशन देखने को मिलेगा, ऐसा यहाँ पर कहना है। चलो कोई बात नहीं, आगे आते हैं, देखते हैं करना क्या है। आपने ये सब नहीं याद रखना है क्योंकि ये कहीं नहीं पूछा जाएगा कि किसका कल्टीवेशन इलीगल बोला गया, किसने बोला, ये सब कुछ नहीं पूछा जाएगा। बस खाली अच्छे से एक बार नमदफा नेशनल पार्क को देख लेना क्योंकि नमदफा नेशनल पार्क न्यूज़ में है।
नमदफा, अगर हम इसकी बात करते हैं तो ये बेसिकली जो नाम है ना नमदफा, ये एक नदी के ऊपर पड़ा है, एक ऐसी नदी जो कि ओरिजिनेट होती है पार्क के अंदर, यहीं पर इसी नेशनल पार्क के अंदर, और वो जो नदी है ना वो जाकर नोआ देहिंग नदी से मिल जाती है। नोआ देहिंग जो नदी है ना वो खुद यहाँ पर एक ट्रिब्यूटरी है, एक सहायक नदी है ब्रह्मपुत्रा नदी की। और आपको पता भी होगा ब्रह्मपुत्रा नदी को लेकर, इसकी ट्रिब्यूटरी को लेकर, इसकी सहायक नदी को लेकर यूपीएससी ऑलरेडी प्रीलिम्स के अंदर साल 2016 में क्वेश्चन पूछ चुका है। तो नेशनल पार्क के अंदर एक नदी बहती है, उसी के नाम पर आपको ये नमदफा देखने को मिलेगा। तो ये एक नेम ऑफ अ रिवर है जो कि इस पार्क में ओरिजिनेट होती है और वो जो नदी है वो नोआ देहिंग के अंदर मिलती है और नोआ देहिंग खुद एक सहायक नदी है ब्रह्मपुत्रा की। क्लियर हो गया, सिंपल हो गया, बस इतनी सी बात थी। अब पहले हम लोग मैप में अरुणाचल प्रदेश को देख लेते हैं। ये हमारा महान भारत देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स नजर आ रहे होंगे। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में यहाँ पर आपको अरुणाचल प्रदेश नजर आएगा। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल ईटानगर यहाँ पर नजर आएगी, ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए। अरुणाचल प्रदेश के आसपास कौन कौन से स्टेट्स हैं? इधर भूटान है, ऊपर चाइना है, देन इधर असम है, नागालैंड है, ये सब यहाँ पर अलग अलग एरियाज जो हैं इसके साथ में बाउंड्रीज को शेयर करते हैं। पहला सवाल, सर नमदफा नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में, रट लेना इस बात को। दूसरा, यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो इस पर्टिकुलर एरिया के आसपास मतलब कौन कौन सी कंट्रीज है? इंडिया, म्यांमार, चाइना। क्योंकि मैंने आपको दिखाया ना ऑलरेडी, इधर तो इंडिया के अंदर तो अरुणाचल प्रदेश है ही, ऊपर चाइना हो गया, इधर म्यांमार हो गया, तो बेसिकली एक ट्राई बॉर्डर सा बनता है, इधर इंडिया खुद, इधर चाइना, इधर म्यांमार, तो एक ट्राई बॉर्डर सा बनता है। तीनों कंट्रीज का बॉर्डर है यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश के बिल्कुल पास में, आप ऐसा कह सकते हो। क्लियर हो गई बात। नाउ ये जो पार्क है ना, ये कहाँ पे लोकेटेड है एग्जैक्टली? अरुणाचल प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो अरुणाचल प्रदेश में जो दफा बम रेंज है, कहाँ की? मिशमी हिल्स की, और पटकाई रेंज जो है, इन दोनों के बीच में ही ये नमदफा नेशनल पार्क देखने को मिलेगा। और खास बात, ये हमारे इंडिया का चौथा लार्जेस्ट नेशनल पार्क है, पूरे भारत में चौथे नंबर पर आने वाला सबसे बड़ा नेशनल पार्क। अच्छा, ये चौथा है तो बाकी फर्स्ट सेकंड थर्ड वाले कौन कौन से हैं? तो फर्स्ट थ्री हैं हेमिस नेशनल पार्क जो लद्दाख में है, दूसरा आता है डेजर्ट नेशनल पार्क जो राजस्थान में है, देन तीसरा आता है गंगोत्री नेशनल पार्क जो उत्तराखंड में, और चौथा नमदफा नेशनल पार्क जो अरुणाचल प्रदेश में है। यहाँ पर आप लोगों से एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछना चाहूंगा। Recently dark sky reserve news में बना हुआ था। डार्क स्काई रिजर्व कौन से स्टेट में आपको देखने को मिलेगा? नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ फटाफट, ठीक है ना, मतलब कौन से एरिया में देखने को मिलेगा। नाउ अब आता है लीगल स्टेटस की तरफ। ये जो नमदफा नेशनल पार्क है इसको 1983 में एस्टेब्लिश किया गया था और उसी साल इसको टाइगर रिजर्व भी डिक्लेयर कर दिया गया था। यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में टेंटेटिव लिस्ट के अंदर में इसको रखा गया है। बायोडाइवर्सिटी की बात करें तो यहाँ पर बहुत सारे जानवर और बहुत सारे फ्लावर, यानी कि बहुत सारे पेड़ पौधे और बहुत सारे जानवरों की अलग अलग प्रजातियाँ पाई जाती हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं तो ये नमदफा नेशनल पार्क पूरे दुनिया में, ध्यान से सुनना, पूरे दुनिया में एक लौता पार्क है जहां पर आपको बिग कैट की चार चार की स्पीशीज पाई जाती हैं।
यानी जो बिग कैट है जैसे टाइगर, लेपर्ड, स्नो लेपर्ड और क्लाउडेड लेपर्ड, ये चारों की चारों स्पीशीज आपको नमदफा नेशनल पार्क में देखने को मिलेंगी। और उसके बाद नमदफा नेशनल पार्क के अंदर आपको नमदफा फ्लाइंग स्क्वायरल भी देखने को मिलता है। ये स्पीशी आखिरी बार 1981 में देखने को मिली थी। ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशी है, पूरे खत्म होने की कगार पर है। उसके बाद में हुलोक गिबॉन, ध्यान रखना इसको लेकर ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। हुलोक गिबॉन कहाँ पर पाया जाता है? तो हुलोक गिबॉन या फिर आप कह सकते हो हुलोक गिबॉन, ये आपको देखने को मिलेगा। ये बेसिकली एक एप है, एप आपने सुना होगा। तो इकलौता एप की स्पीशी है हुलोक गिबॉन, जो कि यहाँ पर इंडिया में पाई जाती है। और वो कहाँ पे पाई जाती है? नमदफा नेशनल पार्क के अंदर। ठीक है ना, क्लियर हो गया, सिंपल सी बात है। अब आते हैं हम लोग लास्ट वाले पॉइंट पर। अरुणाचल प्रदेश में नमदफा नेशनल पार्क के अलावा भी और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कौन कौन सी हैं। जैसे पक्के वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, देन यहाँ पर Mouling national park, Kamlang wildlife sanctuary, Itanagar wildlife sanctuary और eagle nest wildlife sanctuary, ये कुछ और भी प्रोटेक्टेड एरियाज हैं अरुणाचल प्रदेश में। सिंपल, आगे आते हैं। देखो आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पर जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर दो और टू के प्लस लाइक्स को आप लोग अचीव करवा दो। अगले आर्टिकल में डिस्कशन किया गया एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी के बारे में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। ठीक है ना। तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, तो क्यों है न्यूज़ में समझेंगे, साथ ही साथ में इनके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूँ, कितना कुछ यहाँ पर उन्होंने किया है। आप बहुत ज़्यादा इंस्पायर हो गए इस पर्टिकुलर आर्टिकल से। इस वाले आर्टिकल को आपको लिंक करने को देखने को मिलेगा जीएस पेपर नंबर वन और जीएस पेपर नंबर थ्री से। जीएस पेपर नंबर थ्री में टॉपिक है achievement of Indians in science and tech का, फिर जीएस पेपर वन में इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ का टॉपिक नजर आता है। न्यूज़ क्या है, तो हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं रिसेंटली इन्होंने क्या किया, हाल ही में इन्होंने श्रद्धांजलि दी है हमारे former president doctor APJ Abdul Kalam ji को इनकी नब्बेवीं बर्थ एनिवर्सरी पर। तो रिसेंटली हाल ही में इनकी नब्बेवीं बर्थ एनिवर्सरी को मनाया गया है, आप ऐसा कह सकते हो। उस अवसर पर यहाँ पर इनको ट्रिब्यूट दिया गया, श्रद्धांजलि दी गई है हमारे पीएम के थ्रू, इस वजह से ये न्यूज़ में बने हुए थे। तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी थे कौन, आओ इसकी चर्चा करते हैं। इनका जन्म हुआ था पंद्रह अक्टूबर 1931 में तमिलनाडु के रामेश्वरम में। अब यहाँ पर इनकी जो बर्थ एनिवर्सरी है ना, इसको हम लोग सेलिब्रेट करते हैं क्योंकि अभी 15 अक्टूबर रिसेंटली ही निकला है, तो 15 अक्टूबर को हम लोग इनकी बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करते हैं। उसके साथ साथ 15 अक्टूबर को नेशनल इनोवेशन डे की तरह भी सेलिब्रेट किया जाता है और वर्ल्ड स्टूडेंट डे की तरह भी देखा जाता है। इन्होंने साइंस में ग्रेजुएशन करी थी कहाँ से, सेंट जोसेफ कॉलेज से ट्रैकी के अंदर 1954 में। उसके बाद स्पेशलाइजेशन किया एरोनॉटिक्स इंजीनियरिंग में, यानी कि आप कह सकते हो एरोनॉटिक्स इंजीनियरिंग करी है एमआईटी से, मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से 1957 में।
फिर उसके बाद में एक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट साइंटिस्ट की तरह ये निकल कर आए। हमारे देश में साइंटिस्ट को लेकर उनका एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। यहाँ पे आप देखोगे इनको अलग अलग तरीके से सम्मानित किया गया। लगभग 48 यूनिवर्सिटीज़ और इंस्टीट्यूशंस जो कि इंडिया से भी थे और इंडिया के बाहर अलग अलग देशों की यूनिवर्सिटीज़ और इंस्टीट्यूशंस भी थे, उन्होंने यहाँ पर अलग अलग तरीके से सम्मानित किया है हमारे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी को। फिर उसके बाद में ये इंडिया के प्रेसिडेंट, भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति बनते हैं साल 2002 में और इनका पूरा टर्म कंप्लीट हो जाता है साल 2007 में। फिर उसके बाद में इन्होंने प्रोग्राम स्टार्ट किया। यहाँ पे आप कह सकते हो बहुत सारी सक्सेसफुल मिसाइल्स को उन्होंने प्रोड्यूस किया और इसी वजह से यहाँ पर जब इन्होंने सक्सेसफुल मिसाइल्स बनाई, इसी वजह से हम इनको मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जानते हैं। बहुत सारे अलग अलग अवार्ड से यहाँ पर इनको सम्मानित किया गया, जैसे पद्म भूषण अवार्ड इनको दिया गया था 1981 में, then Padma Vibhushan 1990 में, then highest civilian award Bharat Ratna 1997 में। अब यहाँ पर ये कुछ लिटरेरी वर्क्स है, इसको मैं रीड ही करूंगा, आप भी रीड कर सकते हो, तो यहाँ पर हम लोग थोड़ा टाइम नहीं छोड़ेंगे। जैसे यहाँ पर मतलब इनका अलग अलग काम है, विंग्स ऑफ फायर है, उसके बाद मिलेनियम, my journey, या अलग अलग किताबें अलग अलग यहाँ पर उन्होंने चीज़ों को लिख रखा है। एट the last यहाँ पर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की डेथ होती है 27 जुलाई 2015 में शिलोंग के अंदर, मेघालय में। फिर उसके बाद में एक बात और निकल कर आती है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी का कंट्रीब्यूशन क्या था। अब उस कंट्रीब्यूशन को समझते हैं कि उन्होंने कहाँ कहाँ पर अपना एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया, कहाँ कहाँ पर इनका योगदान था। सबसे पहली बात, फाइबर ग्लास टेक्नोलॉजी के अंदर यहाँ पर इनका एक बहुत बड़ा रोल था। फाइबर ग्लास टेक्नोलॉजी आई है इनकी वजह से। रॉकेट बनाने की जो टेक्नोलॉजी है उसके पीछे यहाँ पर इनका एक बहुत बड़ा रोल था। फिर उसके बाद में एसएलवी का नाम सुना आपने सुना होगा, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। जो ये सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है जो कि सैटेलाइट्स को लॉन्च करने का काम करता है, तो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल थ्री को बनाने में इनका एक बहुत बड़ा रोल था, जिसकी मदद से हम लोग आज के टाइम पर सैटेलाइट्स को लॉन्च कर पाते हैं। तो एस एल वी थ्री ने क्या किया था, सक्सेसफुली रोहिणी सैटेलाइट को नियर अर्थ ऑर्बिट में लॉन्च किया था जुलाई 1980 में, और इंडिया इसी के साथ में स्पेस क्लब का मेंबर भी बन गया था। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें हो पाई थी डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी की वजह से। Then उसके बाद में इसरो ने यहाँ पर जो इसरो का लॉन्च प्रोग्राम था वो स्टार्ट हुआ, पीएसएलवी की टेस्टिंग की गई, उसको लेकर भी यहाँ पर इनका एक बहुत बड़ा रोल था। फिर इन्होंने इंडिजीनियस गाइडेड मिसाइल्स को बनाया, लगभग 20 साल तक इन्होंने इसरो के अंदर लगातार काम किया, है ना। फिर उसके बाद आप देखोगे इन्होंने लॉन्च व्हीकल टेक्नोलॉजी को लेकर पूरी तरह से मास्टरिंग कर ली थी और इन्होंने फिर अपने ऊपर जिम्मेदारी ली कि मैं यहाँ पर एक इंडिजीनियस गाइडेड मिसाइल को बनाऊंगा डीआरडीओ में। और इसी के साथ में यहाँ पर ये चीफ एग्जीक्यूटिव भी बन जाते हैं किसके, integrated guided missile development programme के। और इस मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम को लेकर आए और इसी के साथ में बहुत सारी अलग अलग मिसाइल्स को इन्होंने लॉन्च किया। फिर उसके बाद में जो पोखरान टू का न्यूक्लियर टेस्ट हुआ था ना, उसमें भी यहाँ पर इनका एक बहुत बड़ा रोल था, जिसकी वजह से भारत एक न्यूक्लियर टेस्ट कर पाया था, भारत एक न्यूक्लियर वेपन कंट्री बन पाया था। फिर बाद में इनका एक विजन है, यहाँ पर एक टेक्नोलॉजिकल विजन रखते हैं ये। इनका क्या कहना था, 1998 में इन्होंने यहाँ पर एक सामने, हमारे देश के सामने एक प्लान रखा। प्लान ये था कि हमें क्या करना चाहिए, हम लोगों को देखो भारत को खासकर जो एक लेस डेवलप्ड कंट्री है ना, इस लेस डेवलप्ड से हमें 20 साल के अंदर अंदर डेवलप्ड कंट्री बनना है। इस प्रकार का टारगेट इन्होंने रखा था, एक विजन रखा था। वो चीज़ें कैसे हो सकती हैं, कैसे भारत एक डेवलप्ड कंट्री बन सकता है, उसके लिए क्या क्या करना होगा, एग्रीकल्चर सेक्टर के ऊपर काम करना होगा, प्रोडक्टिविटी के ऊपर काम करना होगा, टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देना होगा, ग्रोथ के ऊपर काम करना होगा, लोगों की हेल्थ केयर के ऊपर काम करना होगा, लोगों को एक अच्छा एजुकेशन देना होगा। इसके माध्यम से हम लोग काफ़ी कुछ अचीव कर सकते हैं। और मेडिकल और हेल्थ केयर तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप ऐसा कह सकते हो। Then उसके बाद में आप देखोगे लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट प्रोजेक्ट के अंदर भी इनका एक बहुत बड़ा इन्वॉल्वमेंट था। जो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट होता है ना, उसके अंदर यहाँ पर इनका एक बहुत बड़ा इन्वॉल्वमेंट था। उसके साथ साथ भारत का पहला खुद का बनाया हुआ होवरक्राफ्ट नंदी, नंदी पता होगा यहाँ पर शंकर जी की सवारी, तो नंदी के नाम पर आपको भारत का पहला होवरक्राफ्ट देखने को मिला था। होवरक्राफ्ट जो कि बेसिकली क्या होता है, होवरक्राफ्ट यहाँ पर आप कह सकते हो एक ऐसा व्हीकल है, एक ऐसा वाहन है जो कि ज़मीन पर भी चल सकता है, पानी पर भी चल सकता है, कीचड़ में भी चल सकता है, बर्फ़ पर भी चल सकता है। तो इस प्रकार का यहाँ पर एक होवरक्राफ्ट इन्होंने बनाया था। यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा पैशनेट थे। इन्होंने यहाँ पर गांव वाले एरिया के ऊपर थोड़ा ज़्यादा फोकस किया, वहाँ पे प्रॉस्पेरिटी लाने का काम किया। किसके मदद से? पूरा की मदद से, मतलब providing urban amenities to rural areas. जहाँ पर इन्होंने साइंस एंड टेक्नोलॉजी को लेकर काम किया और इन्होंने बोला कि जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी आने वाले समय में। तो ये यहाँ पर आपको एपीजे अब्दुल कलाम जी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट और रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन जानने को मिल जाती है। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है मंगलयान मिशन रोवर के बारे में। तो रिसेंटली न्यूज़ में था, आओ डिस्कस करते हैं क्या है खबर। सबसे पहली चीज़, इस आर्टिकल को आप लोग GS paper number three space technology और टेक्नोलॉजिकल मिशंस से लिंक कर पाओगे। ये टॉपिक हमारे सिलेबस में ऑलरेडी प्रेजेंट है। पहली चीज़, आखिरकार न्यूज़ क्या है, न्यूज़ में क्यों है? तो जो इसरो है, that is Indian Space Research Organisation, तो रिसेंटली यहाँ पर ये कंफर्म करते हैं कि जो मार्स पर यानी मंगल ग्रह पर हमने ऑर्बिटर भेजा था, ऑर्बिटर मतलब ये एक ऑर्बिटर है, ये इसरो ने भेजा था जो कि मंगल ग्रह के चक्कर गोल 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 काट रहा था। लेकिन क्या हुआ, रिसेंटली यहाँ पर इसका कम्युनिकेशन खत्म हो गया है। ये खबर तो बहुत पुरानी आपका हो गई, ठीक है, लेकिन अब इसरो ने इसका कंफर्मेशन दे दिया है कि जो कनेक्शन है ना ये नॉन रिकवरेबल है, अब ये जुड़ नहीं सकता, क्योंकि बीच में एक आशा लगाई जा रही थी ये वापस से चार्ज हो जाएगा तो वापस से कनेक्ट हो सकता है, लेकिन अब ऐसी कोई भी आशा नहीं लगा सकते, ये नॉन रिकवरेबल है, ऐसा यहाँ पर इसरो ऑलरेडी बोल चुका है।
इस वजह से ये न्यूज़ में निकल कर आया। वैसे तो हमने कुछ छः महीने के लिए भेजा था, लेकिन अपने आप में काफ़ी सालों तक ये रुका रहा, जो कि बहुत अच्छी बात है। आठ साल तक यहाँ पर ये ऐसे मिशन काम करता रहा। अब ये पूरी तरह से एंड हो चुका है। क्या एंड हो चुका है? मॉम। मॉम मतलब मार्स ऑर्बिटर मिशन। उसके पीछे का रीज़न क्या है? रीज़न यहाँ पर यह है, इसका तेल खत्म हो गया था, तेल डाल के भेजा था, अब इतने सालों से तेल चल रहा है, तो आप कहोगे जितन हमने इतना तेल डाला था कि आठ साल से तेल यूज़ कर रहा है ये। तेल हमेशा यूज़ नहीं करता था, क्योंकि आपको पता है कि अंतरिक्ष के अंदर सूर्य की एनर्जी जो है ना, सोलर एनर्जी, वो भी पड़ रही है। सोलर एनर्जी सभी जगह पर है, तो सोलर एनर्जी से इसके सोलर पैनल चार्ज हो रहे थे, तो सोलर एनर्जी से ये काम कर रहा था। और जब ये मान लो, क्योंकि आपको पता है सूर्य तो हमेशा चमक रहा है, लेकिन यहाँ पर आप कह सकते हो ये जो ऑर्बिटर ही घूमेगा, सपोज ये पीछे पहुंचा, सूर्य के उधर पहुंच गया, तो उस समय अपना फ्यूल का इस्तेमाल करता था, या फिर ये जो बैटरी चार्ज हो गई है उसका इस्तेमाल करता था, आप ऐसा कह सकते हो। तो इसके चक्कर में आठ साल तक ये ऐसे ही चलता रहा, अपनी बैटरी को चार्ज करके, और जो इसके अंदर फ्यूल भेजा था वो थोड़ा थोड़ा इस्तेमाल करके चलता रहा। लेकिन बीच में ऐसा कुछ हुआ कि एक ग्रहण पड़ गया, और ग्रहण पड़ने का मतलब है सूर्य की जो रोशनी है वो यहाँ तक पहुंची नहीं, मार्स तक पहुंची नहीं। कितनी देर तक नहीं पहुंची? साढ़े सात घंटे तक नहीं पहुंची। अब साढ़े सात घंटे तक सूर्य की रोशनी मार्स तक नहीं पहुंची तो इसको सोलर एनर्जी मिली ही नहीं। अब इतनी देर तक सोलर एनर्जी नहीं मिली तो इसकी वजह से ये डेड हो गया, ठीक है ना, क्योंकि इसके अंदर ताकत इतनी है कि देखो यहाँ पर ये केवल और केवल एक घंटा चालीस मिनट का कोई भी ग्रहण को हैंडल कर सकता है, एक घंटा चालीस मिनट बिना सोलर एनर्जी के चल सकता है, लेकिन साढ़े सात घंटे तक ग्रहण लगा रहा, जिसके चक्कर में सोलर एनर्जी मिली नहीं। तो अब सोलर एनर्जी नहीं मिली तो जो बचा कुचा इसके अंदर तेल था ना, उसका ये यूज़ कर रहा था। अब वो बचा कुचा तेल इस्तेमाल किया तो वो ख़त्म हो गया, जो बैटरी इसकी चार्ज थी वो यहाँ पे इस्तेमाल कर दी, बैटरी भी ख़त्म हो गई, सारा मामला ख़त्म हो गया, ये डेड हो गया। अब इसके साथ में कनेक्टिविटी नहीं बन पा रही है। अब हम समझते हैं आखिरकार ये मॉम मिशन है क्या। What is MOM, Mars orbiter mission. ये तो मैंने आपको वैसे बता ही दिया है। 450 करोड़ रुपए खर्चे गए थे। आजकल के समय पर पाँच पाँच सौ करोड़ की फिल्में बनती हैं, हॉलीवुड फिल्में हज़ार हज़ार करोड़ों की बनती हैं, मतलब 500 करोड़ से ऊपर ऊपर पैसा लगा दिया जाता है काफ़ी सारी फिल्म्स के अंदर। तो इतने रुपए में हमने एक मिशन लॉन्च कर दिया। साढ़े चार सौ करोड़ का ये मार्स ऑर्बिटर मिशन था जिसको लॉन्च किया गया था PSLV यानी polar satellite launch vehicle C twenty five से। कब लॉन्च किया गया था? 5 नवंबर 2013 में। इसका फोकस यहाँ पर यह था, देखो 5 नवंबर 2013 में लॉन्च किया और 2014 में सितंबर के मंथ में जाकर ये पूरी तरह से अपना काम करने लगा। और जैसे ही भारत ने इसको लॉन्च कर दिया ना, तो इस मिशन के साथ में ही इंडिया पूरे एशिया का पहला देश बन गया था जिसने एक अटेम्प्ट के अंदर ये पूरा मामला क्लियर कर दिया। एक अटेम्प्ट में हम लोग यहाँ पर आगे निकल गए। हालांकि यहाँ पर अगर आप लोग, मैं एशिया की बात कर रहा हूँ, पूरे एशिया में, वैसे पूरे दुनिया में भी हमने फर्स्ट अटेम्प्ट में इसको क्लियर कर लिया था। बाकी आप पूरे दुनिया में देखोगे ना, हमने कब भेजा? चौथे नंबर पर। इससे पहले रशिया का रॉसकॉस्मोस, अमेरिका का नासा, यूरोप का यूरोपियन स्पेस एजेंसी, ये ऑलरेडी यहाँ पर मार्स को टच कर चुके थे, मार्स तक पहुँच चुके थे। तो चौथे नंबर पर पूरे दुनिया में पहुँचने वाला कौन था? भारत था। लेकिन एक बार में सफल होने वाला भी भारत ही है। एक बार में ये कंट्री सफल नहीं हो पाई थी, लेकिन भारत एक बार में सफल हो गया था, जिसकी वजह से चाइना ने इस मंगलयान मिशन को बोला था कि इस मंगलयान मिशन की वजह से इंडिया है एक प्राइड ऑफ एशिया, कि एक तो सस्ते दाम में और फर्स्ट टाइम में यहाँ पर क्लियर कर दिया भारत यहाँ पर प्राइड ऑफ एशिया है। बाकी इस मिशन के डिस्क्रिप्शन के बारे में बात करें तो लगभग 850 किलोग्राम का, 850 किलोग्राम जो फ्यूल है ना वो ये लेके गया था, इतना तेल लेके गया था। बहुत सालों से चलता रहा, थोड़ा थोड़ा यूज़ करता रहा, थोड़ा थोड़ा बैटरी से काम चल रहा था, सोलर एनर्जी से काम चल रहा था, बट सोलर एनर्जी काफ़ी देर तक नहीं पड़ी, जिसकी वजह से सब कुछ खत्म हो गया, फ्यूल भी खत्म हो गया, ठीक है ना। तो इसकी वजह से यहाँ पर हुआ क्या कि सर अब ये डेड हो गया है, ठीक है ना। बाकी इसके ऊपर हमने और भी बहुत सारी चीज़ें लगा के भेजा था, जैसे यहाँ पे कुछ कैमरास वगैरह थे जो कि स्नैपशॉट्स ले रहे थे, है ना, लगातार पिक्चर्स ले रहे थे, और इसने हज़ार से ज़्यादा जो इमेजेस है वो पब्लिश करी हैं और बहुत सारी इमेजेस को भेजा है। तो इस प्रकार से यहाँ पर एक मार्स कलर कैमरा भी देखने को मिलता था, एमसीसी यहाँ पर प्रोवाइड करवाया गया था, ठीक है ना। बाकी कुछ और भी इंस्ट्रूमेंट्स यहाँ पे लगाकर भेजे गए थे, जैसे infrared imaging spectrometer, methane sensor for Mars, Mars exospheric neutral composition analyser, Lyman alpha photometer. ये अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स थे जो कि यहाँ पर इस पर रखे गए थे। इसका मेजर ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका बेसिकली जो मेजर ऑब्जेक्टिव है वो है मार्स के वातावरण को स्टडी करना, कि वहाँ का वातावरण क्या है उसके बारे में जानना, वहाँ के मिनरल्स के बारे में जानना, वहाँ की पूरी स्टडी करना, फिर उसके हिसाब से कुछ नई टेक्नोलॉजी डेवलप करना ताकि हम आगे और रिसर्च कर सकें। तो अब इसरो ने बोला है कि हम लोग फिर से, अब मंगलयान हमने लॉन्च किया, अब वो यहाँ पर पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है, अब मंगलयान टू को भी जल्दी हम लोग लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है ना। और उसके साथ साथ कुछ और मिशंस के ऊपर भी फोकस किया जाएगा, जैसे गगनयान, चंद्रयान थ्री, आदित्य एल वन, इन सब मिशंस के ऊपर भी हम लोग फोकस करने वाले हैं। फिलहाल अभी मंगलयान के ऊपर ज़्यादा फोकस ना कर कर चंद्रयान, गगनयान या आदित्य के ऊपर हमारा ज़्यादा फोकस है। प्रायोरिटी लिस्ट के अंदर अभी ये सारे आपको देखने को मिलते हैं। बाकी मंगलयान भी हम लोग जल्दी से मंगलयान टू जो है बेसिकली वो लॉन्च करेंगे। और आपको पता होगा मंगलयान मिशन जो है ना, मंगल मिशन करके एक पूरी की पूरी मूवी भी आपको देखने को मिलती है इस पर्टिकुलर सीन के ऊपर कि किस प्रकार से यहाँ पर मार्स के ऊपर मिशन को लॉन्च किया गया था। तो आप लोग चाहो तो एक बार थोड़ा टाइम निकाल कर इस मूवी को देख सकते हो, आपको और ज़्यादा बहुत ज़्यादा मतलब चीज़ें समझ में आने लगेंगी कि एग्जैक्टली क्या क्या देखने को मिला था, ठीक है ना। नाउ इसी के साथ में करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। आई होप आपको मज़ा आया होगा, बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मिला होगा। नाउ मिलता है आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।